तो दोस्तों, अगर आप भी YouTube पे अपना करियर बनाना चाहते हैं, YouTube पे वीडियो बना के फेमस होना चाहते हैं, YouTube से अच्छी अर्निंग करना चाहते हैं, तो आज के टाइम में एक YouTube बहुत अच्छा सोर्स ऑफ इनकम है अर्न करने का। काफ़ी लोग कर भी रहे हैं यार, काफ़ी सारे यूट्यूबर्स आ गए हैं आजकल। तो मेरा एक और चैनल है, कुछ बोलने से पहले मैं अपने उस चैनल का डाटा दिखाना चाहूँगा। ये राइट साइड पे यहाँ पे डाटा आ रहा होगा, लास्ट 28 डेज़ का डाटा है, ये कितने सब्सक्राइबर्स आए हैं लास्ट 28 डेज़ में, कितने व्यूज़ आए हैं, और अब तो चैनल भी मोनेटाइज हो गया है तो अर्निंग भी होना स्टार्ट हो गई है। मेरे चैनल पे कमेंट आ रहे थे काफ़ी कि भैया आप, आपके चैनल पे इतने सारे व्यूज़ आ रहे हैं, सब्सक्राइबर्स आ रहे हैं, हमारा भी ब्लॉग चैनल है लेकिन हमारे चैनल पे सब्सक्राइबर नहीं आ रहे, व्यूज़ नहीं आ रहे, तो आपने ऐसा क्या किया? यार मैं भी आपकी तरह एक नॉर्मल छोटा यूट्यूबर हूँ जिसने क्या करा, पहले मैंने भी 5-6 चैनल खोले थे, कभी पंजाबी सॉन्ग्स कॉपी करे पेस्ट कर दिया, चैनल खोला, किसी और का चैनल कॉपी करा पेस्ट कर दिया, किसी और की वीडियो कॉपी पेस्ट करी, तो इसमें बहुत सारा इशू हुआ यार। तो एक एक करके मेरे सारे चैनल बंद करने पड़े मुझे। और फिर मैंने थोड़ी रिसर्च करी, बड़े बड़े यूट्यूबर्स की वीडियो उठाई जो टेक की वीडियोस बनाते हैं, जो यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हैं कि क्या यूट्यूब का एल्गोरिथम है, तो उनकी वीडियोस उठाई और उनकी वीडियो देखी। काफ़ी टाइम लगा उनकी वीडियोस देख देख के रिसर्च करी, काफ़ी रिसर्च करी मैंने। तो उनकी रिसर्च करने के बाद ये तीन, तीन की पॉइंट्स पता लगे मुझे, जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ कि यूट्यूब पे आपको ट्रेंडिंग और सर्च में आपकी वीडियो आने के लिए और आपकी वीडियो कैसे रिकमेंड हो सकती है। तो ये तीन चीज़ मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो चलिए चलते हैं अपने पहली टिप की तरफ। तो सबसे पहले अपना यूट्यूब ओपन कर लें, ये प्लस का बटन आ रहा है, इस पे जाके अपलोड अ वीडियो पे जाएं और जो सी वीडियो अपलोड करनी है वो चूज़ कर लें। जैसे मैंने ये करी है। तो इसके होने के बाद नेक्स्ट करें, ये सारी डिटेल फिल करनी है हमें। तो अभी के लिए हमें ये जो विजिबिलिटी आ रही है, ये तीन ऑप्शन आ रहे हैं और हम अभी अनलिस्टेड करेंगे। ये मैं बताऊंगा अभी थोड़ी देर में कि पब्लिक कब करनी है वीडियो। इसके बाद बैक करेंगे और वीडियो को अपलोड कर देंगे। तो अभी हम जाएंगे अपनी लाइब्रेरी वीडियोस में। जब तक हमारी वीडियो अपलोड और प्रोसेसिंग हो रही है तो तब तक हम यूट्यूब स्टूडियो ओपन करेंगे और यूट्यूब स्टूडियो में हम जाएंगे अपने कंटेंट पे, जो भी हमारा कंटेंट है उस पे जाएंगे और जो लेटेस्ट वीडियो भी अपलोड करी है उस पे जाके, ये वाली वीडियो थी, इस पे जाके चार ऑप्शंस आ रहे हैं, एडिट पे जाना है आपको, एडिट ओपन हो जाएगा। तो धीरे धीरे ये सारी टाइटल, मोनेटाइजेशन, ये सारे फिल करने हैं। टाइटल मैं बताता हूँ आपको कहाँ से लेना है। तो जैसे कि मेरा टाइटल है, यूट्यूब पे गए आप, तो मेरा टाइटल है Subscriber kaise badhaye या How To Increase Subscriber। तो मैं अपना टॉपिक लिखूँगा और उससे रिलेटेड जो भी आएगा मैं स्क्रीनशॉट ले लूँगा पूरी स्क्रीन का।
ये इसका भी एक और स्क्रीनशॉट ले लिया मैंने। तो इसके बाद दोबारा जाएंगे हम वाई टी स्टूडियो पे और जो हमने गैलरी में स्क्रीनशॉट लिए थे, जो टॉप वाला था हमारा, उसको हम बना लेंगे टाइटल। ये गैलरी में गए, ये स्क्रीनशॉट ओपन करे हमने और ये जो टॉप वाला है इसको हम अपना बना लेंगे title, how to increase subscriber on YouTube channel. Description मस्त है, आप डिस्क्रिप्शन आपकी बहुत ही साफ़ होनी चाहिए, सुथरी होनी चाहिए और एक अट्रैक्टिव डिस्क्रिप्शन होनी चाहिए आपकी। और उसके बाद अपने अपने लिंक डाल सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक, फेसबुक का लिंक, वो ऐड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में। उसके बाद मोनेटाइजेशन, ये अभी छोड़ देना आपको। उसके बाद हम जाएंगे टैक्स पे। आपको टैक्स कहाँ से उठाने हैं, तो जो हमने स्क्रीनशॉट लिए थे, ऊपर वाला तो हमने टाइटल ले लिया, नीचे वाला जो है उसको हम टैग्स के लिए उठाएंगे। जैसे ये आ गया सेकंड वाला, how to increase subscribers, ये टैग उठाया हमने, how to increase subscriber, और एंड में लगा दिया कॉमा, ये बन गया एक टैग। अब दूसरा टैग उठाएंगे ऐसे ही हम, तो ये उठा सकते हैं how to increase subscriber and views on YouTube channel, ये उठाया हमने, how to increase subscribers and views on YouTube channel. तो ये हो गया हमारा दूसरा टैग। तो ऐसी आप मतलब आपकी जो भी वीडियो जिससे भी रिलेटेड है वो आप टाइटल सर्च करेंगे और जो टॉप पे आ रहा होगा उसे आप टाइटल बना लेंगे और बाकी सारे जो आ रहे होंगे उसको टैग बना के एंड में कॉमा लगा देंगे, जिससे कि वो एक टैग बन जाएगा। तो how to gain subscribers, ये भी एक टैग बना सकता हूँ मैं अपनी वीडियो के लिए। उसके बाद आती है कैटेगरी। मेरी कैटेगरी ऑलरेडी चूज़ है, वो मैंने पहले से चूज़ कर रखी है। अगर आपने कैटेगरी चूज़ नहीं करी है तो आप इसमें से कैटेगरी चूज़ कर लेंगे आपकी वीडियो क्या है। गेमिंग वीडियो है, म्यूज़िक वीडियो है, कॉमेडी वीडियो है, एजुकेशन वीडियो है। मेरी पीपल एंड ब्लॉग्स है तो मेरी ऑलरेडी सिलेक्टेड है।
उसके बाद आएगा कमेंट सेक्शन। कमेंट आपको अगर आप सारे कमेंट अलाउ करना चाहते हैं तो अलाउ पे क्लिक कर दें। उसके बाद आता है hold potentially inappropriate comments for review. तो सेकंड आता है, ये बहुत ही मेन है। अगर आपको लग रहा है कि कोई हेट कमेंट कर रहा है, स्पीच डिसरिस्पेक्ट फैला रहा है, कुछ भी कर रहा है आपके कमेंट्स में, फालतू कमेंट्स कर रहा है, तो आप ये सेकंड वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन आप खुद डिसाइड कर ले अपनी वीडियो की। डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले जो है आप टाइटल डाल सकते हैं, उसके बाद की पॉइंट्स डाल सकते हैं डिस्क्रिप्शन में कि क्या क्या इस वीडियो में होने वाला है, वो की पॉइंट्स डाल सकते हैं और टैग्स डाल सकते हैं थोड़े से, और नीचे अपने लिंक डाल दें सारे। ये वीडियो हमने कर दी सेव। तो इस तरह से वीडियो आपको अपलोड करनी है। तीन टिप्स मैं आपको बताने वाला था, उसमें से ये थी पहली। तो दूसरी टिप हमारी क्या है, जब भी आप कभी वीडियो अपलोड करते हैं, वीडियो या यूट्यूब पे अपलोड करते हैं, तो एकदम से आप क्या करते हैं, अपने फ्रेंड्स के पास उसे शेयर कर देते हैं व्हाट्सएप पे या जो भी आप लिंक शेयर कर देते हैं अपने फ्रेंड्स के पास, और वो क्या करते हैं, क्लिक करेंगे, वीडियो छोड़ देंगे, यार क्या फ़ायदा है, टेक की वीडियो है, ये वीडियो है, क्या करूँगा इस वीडियो का। वो क्या करते हैं, एक क्लिक करते हैं, दस सेकेंड वीडियो चलाई, वीडियो छोड़ दी। इससे क्या होता है, वीडियो का जो एवरेज वीडियो ड्यूरेशन ड्यूरेशन होता है वो कम हो जाता है, और इससे क्या होता है, वीडियो का कभी भी आपकी वीडियो ट्रेंडिंग में नहीं जा सकती या सर्च में नहीं जा सकती, वो हमेशा नीचे ही रहेगी जब तक आपकी वीडियो ज़्यादा देर तक नहीं देखी जाएगी। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं आसपास, तो जब भी आप वीडियो अपलोड करें या तो आप उनका मोबाइल ले लें, एकदम से उनके मोबाइल में क्लिक करें, वीडियो अपनी ऑन कर दें और कहीं भी मोबाइल रख दें और वीडियो चलने दें जब तक वीडियो एंड नहीं होती है चलने दें। या फिर आप क्या कर सकते हैं, आपके घर में जितने भी मोबाइल हैं, जैसे ही आप वीडियो अपलोड करते हैं तो उसे जब अपलोड हुई है वीडियो तो उसे पूरी वॉच करें अपनी तरफ से, मतलब जितने भी घर में मोबाइल है तो पूरी वीडियो वॉच करें। इससे क्या कर, इससे क्या होता है, एवरेज वीडियो ड्यूरेशन जो होता है ज़्यादा होता है। इससे क्या होता है, आपकी वीडियो जो यूट्यूब पे होती है, जो सर्च में आती है वो ऊपर रहने का ज़्यादा चांस होता है। ये थी हमारी दूसरी टिप। तो हमारी तीसरी टिप क्या है, जब भी आप वीडियो अपलोड करते हैं, सबसे मेन टिप है ये, जब भी आप वीडियो अपलोड करते हैं सबसे मेन चीज़ कभी भी आप देखते नहीं होंगे, सबसे मेन चीज़ होती है वीडियो की थंबनेल, पोस्टर जो होता है एक वीडियो का। जब भी आप यूट्यूब में सर्च कर रहे होते हैं, स्क्रॉल कर रहे होते हैं, जो तो स्टार्टिंग में आता है उसे कहते हैं थंबनेल। जब भी आप यूट्यूब पे स्क्रॉल कर रहे होते हैं वो स्टार्टिंग में आता है, उसे थंबनेल कहते हैं। तो थंबनेल कैसे बनाते हैं ये मैं बताऊंगा आपको आगे। तो ये सबसे हमारी तीसरी मेन टिप है थंबनेल। अगर थंबनेल आप थंबनेल नहीं लगाएंगे, थंबनेल के बिना वीडियो लगा देंगे, कैसी वीडियो आई अपलोड कर दी, बस अपलोड कर दी यार मैंने, वीडियो अच्छी थी, कंटेंट अच्छा था, क्यों नहीं चली यार, क्या हो गया, फिर सोचते हैं आप। तो ऐसा कभी भी नहीं होगा कि आप थंबनेल अच्छा लगाएं और वीडियो ना चले। अगर आपने थंबनेल अच्छा चलाया तो जो भी वीडियो स्क्रॉल कर रहा है, मतलब यूट्यूब पे स्क्रॉल कर रहा है, एक बार तो उस पर क्लिक करेगा ही।
ऐसा हो ही नहीं सकता वो पोस्टर देख के स्क्रॉल ना करे, लेकिन आपका थंबनेल ही गंदा है तो वो सोचेगा भी नहीं उसे क्लिक करने की। इस ये सबसे मेन टिप है, थर्ड टिप। तो ये हमने आपको बताई है तीन टिप्स। तो इन तीन टिप्स के बाद मैं एक चीज़ लास्ट में शेयर करना चाहूँगा आपके साथ। जब भी आप वीडियो अपलोड करते हैं तो मेक श्योर वीडियो की क्वालिटी अच्छी हो, वीडियो का कंटेंट अच्छा हो, वीडियो का बैकग्राउंड अच्छा हो और वीडियो में बिल्कुल भी नॉइस ना हो। क्योंकि इससे क्या होता है, मान लिया आपकी किसी ने वीडियो सर्च करी, आपकी सर्च में भी आ गई, वो वॉच भी करने लग गया, लेकिन उसे कंटेंट पसंद नहीं आ रहा, किसी को बैकग्राउंड पसंद नहीं आ रहा, या आपकी वीडियो में नॉइस आ रही है, तो वो क्या करेगा, थोड़ी देर देखेगा, हटा देगा, किसी और की वीडियो लगा देगा। तो इसके लिए आपका कंटेंट बहुत अच्छा होना चाहिए, बैकग्राउंड एक बैकग्राउंड ज़रूरी होता है, और नॉइस बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए वीडियो में। तो ये होता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि इस चैनल पे आपको सारी यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोस मिलेंगी, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहेगी आपको। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।